कई से हैं अप लो आशा करती हूं कि आप सभी अच्छे होंगे शुरू करते हैं आजका अध्याय कहानी लेखन कहानी मानव कलपना की अभिवक्ति यानी की मानव जो कलपना करता है जो रूप देकर उसे बनाना वशक है अपने मन के भावों वविचारों को दूसरों के मन में उदेलित करना जिटना सरल कहानी द्Das होता है उतना अन्य किसी साधन से नहीं होता कहानी थो भाशा सरलब वैसरेत होनी चाहिए विद्यार्ति को निरंतर लगु कहानी लिखने का अभ्यास करना चाहिए इन्हें बुच्चे बूढे इस्तरी पुरुष आदी सभी वर्ग के लोग बड़े चाव से पढ़ते और सुनते हैं इनमें जहां एक और हमारा मनुरंजन होता है वहीं दूसरी और ये हमें नैते ज्यान भी प्रदान करते हैं तो बच्चो कि भाशा सरल प्रभापूर्ण वर्रोचक होनी चाहिए कहानी में सभी घटनाव का वर्णन क्रमनुसार होना चाहिए कहानी का अदेश्य स्पष्ठ तता अंत शिक्षा पत होना चाहिए यानि कि कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली वो बताना भी जरूरी है तो आएए पढ़ इसे ही आलसी प्रवर्ति के थे वे पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगाते थे इस तरह खेल कूद में उसका बच्वन बीता बुड़ा किसान परिश्रम करता दिन रात मेहनत करता दिन में हल चलाता जानुरों की देख रेक करता जब फसल पक जाती तो रात रात भर जाकर फसल की देख रेक करता यद भी उसके चारों बेटे जवान हो गए थे फिर भी वे अपने माबाप के साथ उनके काम में हाथ नहीं बाटते थे आखिर अधिक परिश्रम के कारण बूरा किसान बीमार रहने लगा एक दिन जब वह बहुत बिमार था उसने अपने चारों बे हो कि मेरा स्वास्ते खराब है मैं कभी भी मर सकता हूँ इसलिए तुम मेरे बाद खेते में चिपाए हुए धन को निकाल कर चारों भाई आपस में बाट लेना इसके ठीक दो दिन बाद बूरा किसान मर गया उसके दो बेटों ने अपने खेतों को खोदना शुरू कर दिया जब उन्होंने सारा खेत खोट डाला तो उन्हें कुछ नहीं मिला इसके मन में अपने पिता के प्रती क्रोध जूटे होने की भावना आई परन्तु तब ही गाउं का एक बज़र्ग बोला अब इन खेतों में बीज बोदो उन्होंने वैसा ही किया खेत में पौधे के अंक कर एक बुज़र्ग व्यक्ति ने उन्हें समझाया कि उनके पिता ने जो कहा था वास्ता में वह सत्य था असली धन तो परिश्रम में ही छिपा है अब उन चारों को परिश्रम का महत्व समझ आ गया था तो बच्चों इस कहानी से क्या शिक्षा मिली कि परिश्रम ही सबसे बड़ा धन है तो हमें अपनी जिंदगी में परिश्रम करते रहना चाहिए क्योंकि परिश्रम करने से ही हमें सफलता मिलेगी अगली कहानी है मूर्ख मित्र बहुत पुरानी बात है एक गाव में दस मित्र रहते थे वे सभी जुलाहे थे और कपड़ा बुनने का काम करते उनका आपस में बहुत प्यार था एक दिन सभी मित्र एक साथ सूत खरिदने के लिए शहर जा रहे थे शहर के मार्ग में एक नदी पड़ती थी परंतू दुविदा यह थी कि उस नदी पर कोई पुल नहीं बना था तब बहुत सोच विचार कर उन्होंने नदी को तैर कर दिन का निश्चे किया और सब ने तיärकर नदी पार कर लिए तब उन में से एक मित्र बोला घंक कर लेनी चाहिये कि हम सब ने नदी पार कर ली है या हमारे कोई साथ ही रहा गया है सब ने उसकी बात का समर्थन किया अब सब मित्र एक पंक्ती बना कर खड़े हो गए और एक मित्र सब को गिनने लगा एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट और नौ उसने अपने आपको नहीं गिना अपने को एक कम जानकर एक एक करके सा मित्रों न गिनती गी पर एक बार गिनती करने वाला अपने को गिनना छोड़ देता अब तो उन सब को इश्वास हो गया कि उनका एक मित्र पानी में डूब गया है अपने एक मित्र को मरा जानकर वे सब वहीं बैट का रोने लगे कुछ दिर बाद उसी स्थान से गुजरते हुए एक व्यक्ति ने उनके रोने का कारण पूछा तब सभी मित्रों ने रोते रोते उस व्यक्ति को सारी बात बता दी किन्तु उस व्यक्ति ने जब उन मित्रों को गिना तो वे पूरे दस थे अब वे आदमी सारी बात समझ गया वे हसते हुए उन सभी को बोला भाईयो आप गिन्ती में पूरे दस हैं अभी मैं आपको गिन कर दिखाता हूँ एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस आपने अपने को दस जान कर वे सभी मूर्क मित्र बहुत प्रसन हुए और उस व्यक्ति को धन्यवाद दे कर वहां से चले गए तो बच्चों इस कहानी से सिख्षा मिली कि बुद्धी सबसे बड़ी होती है अगली कहानी है संगती का फल संगती का मनुष्य के जीवन पर बड़ा प्रभाव पढ़ता है जिसके संग हम रहते हैं उसका हम पर जरूर प्रभाव पढ़ता है यदि हम आग के समीप रहते हैं तो गर्मियन भव होती है बर्व के समिक थंड़क प्राप्त होती है तो बच्चों देवगर गाओं में एक अध्यापक रहते थे उनका नाम था राम नात शर्मा वे स्कूल में बच्चों को बड़े प्यार से पढ़ाते थे उनका अपना बेटा मेहूल भी उन्ही के स्कूल में पढ़ता था मास्टर जी का एक ही बेटा था इसलिए उनकी आँखों का तारा था मास्टर जी उसका बहुत ध्यान रखते थे आठवी कक्षा तक आते आते मेहूल बड़ा समझदार बन गया माता पिता उसकी समझदारी को देखकर निश्चित हो गए परंतु स्वतनतिता पाकर मेहूल बुरी संगित में पढ़ गया वह बुरे लड़कों के साथ घूमता कठोर शब्द बोलता गालिया देता और सिगरेट पीता माता पिता की शिक्षा उसे बूरी लगने लगी एक दिन मास्टर रामनाज जी ने उसे बजार ले गए वह एक टोकरी से सेब खरीद कर घर लाए उन सेबों में से एक गला हुआ सेब था मेहुल उसे निकाल कर भार फैकने चाहता था क्योंकि उससे दुरगंदा रही थी परन्तु मास्टर जी ने ऐसा करने से उसे मना कर दिया उन्होंने जान बूच कर वह गला सड़ा सेब टोकरी में रखवा दिया और उसे ढग दिया दूसरे दिन पिता ने सवेरे मेहुल से कहा बेटा सेब की टोकरी में से खाने के लिए कुछ सेब ले आओ मेहुल ने कहा पिता जी मैं अभी ले कर आता हूँ यह सुनकर मेहुल ने टोकरी खोली टोकरी में सभी गले सेबों को देखकर वह बढ़ाने राश हुआ पिता की बाते सुनकर मेहुल को अपनी गलती का एसास हुआ उसने बुरी संगती का त्याक किया और वे अच्छे लड़कों के संग रहकर एक अच्छा नागरिक बना तो बच्चो इस कहानी से शिक्षा मिली कि बुरी संगती पतन का कारण होती है इसलिए हमें भी बुरी संग गुम रहे थे प्रातकहाल का समय था चेडिया चहचार ही थी बाग में चारों और सुनदर फूल खेले हुए थे सारा बाग उनकी सुगंत से महक रहा था पास ही एक तालाब था जहहाँ सुनदर कमल के फूल खिले हुए थे वहीं एक पेड के नीचे सिद्धार्द बैठ गए और चारों और के दर्शियों को देखने लगे अचानक ही एक और से पक्षियों का कल्रव होने लगा सिद्धार चौक पड़े अगले हिशन उन्होंने देखा कि एक हंस जो बान से बिंधा हुआ था पेड से गिरा उन्होंने जाकर शीगरी उसे उठाकर गोद में रखा उसके शरी से बान निकाल कर उसके घाव को धुने लगे हंस को पानी पिलाया पानी पीते ही वह कुछ सेतना में आया तभी दूसरी और से एक राजकुमार को हाथ में धनुश लिए उस और आता देखते हुए व वह समझ गए वह राजकुमार देवबद था वह आते ही पक्षी को मांगने लगा परंतु सिधार्थ ने उसे पक्षी को नहीं दिया इस बात पर दोनों में बड़ा वाद विवाद हुआ यह बात राज्य में चार और फैल गए जब यह बात नियायाले में पहुची तो न राज को दिया हिंसा से बड़ी होती है तो बच्चो इस सिख्षा यही मिली कि रख्षक भख्षक से श्रेष्ट होता है यानि कि जो रख्षा करता है जो ड़या करता है वो सबसे जादा अच्छा होता है अगली कहानी है घमंडी का अंत किसी जंगल में एक लोमडी रहती थी बन राज से उसकी गहरी मित्रता थी जिस कारण वे बहुत घमंडी हो गई थी और जंगल के अन्य पशुम पर रॉब दिखाते थे एक दिन वे जंगल में सैर के रादे से निकली रास्ते में उसे एक बिल्ली मिली बिल्ल घमंडी तु मुझे क्यों डरा रही है क्या तु जानती नहीं कि मैं वन्राज की चहीती बहनूं अगर वन्राज को पता चल गया तो वह उन शिकारी कुट्तों को फार डालेगा फिर भी मैं शिकारी कुट्ते से बचने का उपाई जानती हूँ अच्छा वह कौन सा उपाई जरा मुझे भी तो बताओ बिल्ली ने डरते डरते लोमडी से पूछा लोमडी फिर घमन भरे स्वर में बोली मैं तो भाग कर घड़ी जाडियों में छिप जाओंगी किन्तु तुम उन शिकारी कुत्तों से अपना बचाव किस प्रकार करोगी प्यारी बहन मैं तो सिर्फ पे पेड़ पचड़ गई और लोमडी अपनी जान बचाने के लिए जाडियों की ओर भागी किन्तु लोमडी का पीछा करते करते शिकारी कुत्ते भी वहां पहुच गए उन्होंने लोमडी को दबोज दिया और उसे मार कर खा गए तो बच्चों इस कहानी से सिख्षा मिली कि अहंकार सदय पतन का कारण होता है अहंकार यानि की घमण अगर हम अपने उपर घमण करेंगे तो कभी ने कभी हमारा नाश दरूर होगा इसलिए हमें घमण नहीं करना चाहिए अगली कहानी है शुद अन महाभारत काल की बात है एक दिन अर्जुन महल में पहुचे तो दे आतिती महदे आप हमारे घर पदारे हैं क्या कारण है जो आप इतनी उदास है ब्रामण ने श्री किष्ण की ओर देखा श्री किष्ण बोले अर्जुन आज महाराज युदिष्टर ने इन ब्रामण देव को भूजन के लिए आमंतरित किया है तुम तो जानते ही हो कि शास पर दुखी है कि आज उने उस व्यक्ति का अन्द खाना पड़ेगा जिसका धन उनके परिश्रम का नहीं है अर्जुन समझ गए कि ब्रामण पक के सत्यनेश्ट है अतव है असायत्विक भूजन नहीं करना चाहते अर्जुन ने कहा मैं ब्रामण देव की विथा को समझत र जुदिष्ठर ने उत्तर दिया मैं यह सोच कर दुखी हूं कि काश मैं अपने परिश्रम द्वारा उपार जिधन से इन अतिती की सेवा कर पाता यह सुनकर अर्जुन को अपने भाई की महानता पर गर हुआ तब ही श्री कृष्ण के चहरे पर भी बड़ी चिंता आप तो ग्यानी हैं स्वयम तप तेज रूपी धर्म हैं आप कि सिंता में पड़ गए हैं अर्जुन ने प्रश्न किया ठंडी सांस लेते हुए श्री कृष्ण बोले मैं यह सोचकर उदास हूं कि अभी तो भोजन करने वाले और कराने वाले दोनों में यह विवेक और बो आएंगे उन्हें केवल स्वादिष्ट भोजन का ही लोब रहेगा वे यह कहां सोचेंगे कि किसी का धन है या अन्शुद है या नहीं इस प्रकार पाप या न्याय द्वारा किसी भी प्रकार धन कमाकर जब लोग धान करेंगे तो इस प्रिश्वी की क्या हलत होगी यह कहक सदे मुस्कराने वाले शेह कृष्ण भी सोच में पड़ गए तीनों के विचारों की उच्चता को जानकर अर्जुन का सिर श्रद्दा से जुग गया वह बोला आप तीनों धन्ने हैं जो इतने विवेक और विचार से अन्न को परखने के बाद ही उसका महत्व आपते हैं तो बच्चो इस कहानी से सिख्षा मिली कि हमें अपने परिश्रम और इमानदारी से कमाए गए धन पर ही निर्भर रहना चाहिए परिश्रम यानि महनत से कमाया हुआ धन ही हमारे जीवन को सही बनाएगा आशा करती हूँ कि आपको एक कहानी समझ आ गई होगी कहानी मानव कलपना की अभी वक्ती है कहानी से मनुरंजन के सासात नैतिक ज्यान भी मिलता है कहानी की भाषा सरल प्रभापूर्ण वर रोचक होनी चाहिए और कहानी का उद्देश्य स्पस्ट तथा अंत शिक्षा पद होना चाहिए तो बच्चों आशा करती हूँ कि आपको यह ध्याय समझ आ गया होगा इसका भ्यास आप स्वयम कीजिएगा